नमस्कार, स्वागत है, आप देख रहे हैं AjayaBharat, मैं हूं तनुप्रिया। उत्तर भारत में ठंड का कहर जारी है। ठंड के कारण कई लोगों की जान चली गई है। उत्तर भारत में ही कहीं सिर्फ बिहार और झारखंड में अब तक नौ लोगों की जान चली गई है। ठंड के कारण लोगों का जीना बेहाल है। उत्तर भारत में उत्तर प्रदेश कहें, बिहार, झारखंड, दिल्ली में कई लोग ठंड से प्रभावित हुए हैं। साथ ही साथ ठंड के कहर के कारण कोहरे की वजह से कई ट्रेनों को भी रद्द किया गया है। साथ ही साथ कई विमान को भी डिले कर दिया गया है। बता दूं कि ठंड के कारण बिहार में अब तक नौ लोगों की जान चली गई है। ठंड का कहर जारी है और तापमान में लगातार गिरावट आ रही है। ठंड के कारण डीएम ने भी कई निजी और सरकारी School को भी बंद करने के आदेश दिए गए हैं। तीन जनवरी तक सारे निजी और सरकारी विद्यालय बंद रहेंगे। हालांकि ठंड का कहर जारी है। बिहार में, उत्तर बिहार में ठंड जानलेवा साबित हो रहा है। कड़ाके की सर्दी से लोग बेहाल हैं। रविवार को ठंड जनित बीमारी से उत्तर बिहार में नौ लोगों की जान चली गई। पूर्वी चंपारण में सर्वाधिक सात लोगों की जान गई है। वहीं एक एक मौत बेतिया और सीतामढ़ी में हुई है, जबकि एक मौत मुजफ्फरपुर के औराई में भी हुई है। तेज सर्द पछिया हवा चलने से हालात लगातार बिगड़ रहे हैं और लोगों के घरों से बाहर निकलना मुहाल हो रहा है। घरों के अंदर भी लोग ठिठुरन झेल रहे हैं। मौसम विभाग के अनुसार अभी ठंड से लोगों को राहत मिलने के आसार नहीं है, यानी कि ठंड जो tempreture है उसमें और भी गिरावट आएगी। तीन जनवरी के बाद ही मौसम में सुधार होने की उम्मीद है। ठंड की अत्यधिकता को देखते हुए डीएम आलोक रंजन घोष ने 2 जनवरी तक जिले में धारा 144 लगा दिया है। इस दौरान सरकारी साथ ही साथ निजी विद्यालयों में किसी तरह की शैक्षणिक गतिविधियों पर रोक रहेगी। तो कह सकते हैं डीएम ने भी आदेश दिया है सर, जो सभी सरकारी और निजी विद्यालय हैं वो तीन जनवरी तक बंद रहेंगे। तो कह सकते हैं ठंड के कारण लोगों को काफ़ी दिक्कतें हो रही हैं। कई ट्रेनें रद्द कर दी गई हैं, यातायात बुरी तरह से प्रभावित हुआ है। जो यात्रा करने के लिए लोग पैसेंजर ट्रेन के लिए वेटिंग में खड़े हैं, प्लेटफॉर्म पर इंतज़ार कर रहे हैं, उन्हें काफ़ी दिक्कत हो रही है। दो से तीन घंटे ट्रेन डिले आ रही है। साथ ही साथ कोहरे के कारण यातायात में भी असर पड़ा है, सड़कों पर भी इसका असर देखने को मिल रहा है, विजिबिलिटी कम हो गई है। साथ ही साथ कई जो फ्लाइट है वो भी डिले चल रहे हैं, जिसके वजह से पैसेंजर्स को काफ़ी दिक्कत हो रही है। तो कह सकते हैं उत्तर बिहारी नहीं, जो भारत के कई राज्य हैं वहाँ पर ठंड का कहर जारी है और इससे यातायात बुरी तरीके से प्रभावित हुई है। तमाम बड़ी खबरों की अपडेट के लिए आप देखते रहिए AjayaBharat और हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें।